दोस्तों स्वागत है आपका एक और इम्पोर्टेंट वीडियो में। बात करेंगे मूल्यांकन यानी कि evaluations के बारे में, जानेंगे इसके अर्थ, परिभाषा, उद्देश्य, महत्व और इसकी विशेषताएं। दोस्तों चाहे आपका जो भी ऑप्शनल सब्जेक्ट्स हो, बीएड डीएलएड के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चंस, मूल्यांकन। तो आइए शुरू करते हैं, देखते हैं कि मूल्यांकन की अर्थ क्या होती है, मतलब क्या होता है मूल्यांकन का। किताबी भाषा जाने से पहले आसान भाषा में समझ जाइए कि मूल्यांकन होता क्या है। जब हम कोई कार्य करते हैं तो अंत में या कार्य के बीच में हम उस कार्य का मूल्यांकन करते हैं कि जिस उद्देश्य से हम वो कार्य कर रहे हैं उस उद्देश्य को प्राप्त करने में हम कहाँ तक सफल हुए, क्या कमी रह गई, क्या अच्छाई हुई और कहाँ हमसे चूक हो रही है, इसके बारे में आकलन करना ही मूल्यांकन कहलाता है। तो यहाँ पे बात चूंकि बीएड से संबंधित, डीएलएड से संबंधित हो रही है, तो बात करेंगे कि शिक्षा के क्षेत्र में मूल्यांकन। तो आइए देखते हैं कि मूल्यांकन होता क्या है। देखिए, मूल्यांकन शिक्षण प्रक्रिया की वह अंग है जिसके द्वारा यह जांच की जाती है कि एक निश्चित समय में शिक्षा के उद्देश्यों की पूर्ति में कहाँ तक प्रगति हुई। मतलब आप जो शिक्षा के उद्देश्य के लिए बच्चों को शिक्षा दे रहे हैं तो एक निश्चित समय में उस उद्देश्यों की पूर्ति कहाँ तक प्रगति हुई, सही ठीक है। विद्यार्थी के अनुभव तथा योग्यता में कितनी वृद्धि हुई, उनके व्यवहार में कितना परिवर्तन आया तथा शिक्षक ने इस दिशा में कहाँ तक सहयोग दिया, इसी को मूल्यांकन कहते हैं, इसी को evaluations कहते हैं। आप जो शिक्षण कर रहे हैं, जो बच्चों को पढ़ा रहे हैं, कहाँ तक शिक्षा के उद्देश्य को प्राप्त करने में आप सक्षम रहे, आप कामयाब रहे, विद्यार्थियों के अनुभव और उनकी योग्यता में कितनी वृद्धि हुई और उनके व्यवहार में क्या परिवर्तन आया और शिक्षक ने इस दिशा में कहाँ तक अपना सहयोग दिया, इसी को आसान भाषा में evaluations कहते हैं। अब इसके शाब्दिक अर्थ देखिए, मूल्यांकन का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? मूल्यांकन दो शब्दों से मिलकर बना है, कौन सा? मूल्य प्लस अंकन, मतलब मूल्यों का आकलन करना। आप जो पढ़ा रहे हैं उनका आकलन करना ही मूल्यांकन कहलाता है, evaluations कहलाता है। तो मूल्यांकन का शाब्दिक अर्थ क्या हुआ दोस्तों? मूल्य प्लस अंकन। मूल्यांकन में मापन के परिणामों की व्याख्या की जाती है और यह व्याख्या कुछ सामाजिक, सांस्कृतिक अथवा वैज्ञानिक मानदंडों के आधार पर की जाती है। समझ में आ गई दोस्तों? मूल्यांकन का मतलब ये है कि जो आप शिक्षण कार्य कर रहे हैं उनके उद्देश्यों की प्राप्ति कहाँ तक प्रगति हुई, बच्चों के अंदर उनके व्यवहार में क्या परिवर्तन आया, उनके अनुभव तथा योग्यता में कितनी वृद्धि हुई, इन सब का आकलन ही क्या कहलाता है? मूल्यांकन कहलाता है। ठीक है, ये बात हो गई मूल्यांकन के अर्थ की। अब आइए कुछ उदाहरण, सॉरी कुछ परिभाषा देखते हैं कि मूल्यांकन के बारे में विद्वानों ने क्या कहा। तो देखिए, क्विलिन और हना नामक मनोवैज्ञानिक थे, उन्होंने मूल्यांकन के बारे में ये डेफिनेशन दिया कि छात्रों के व्यवहार में विद्यालय द्वारा लाए गए परिवर्तन के विषय में प्रमाणों के संकलन और की व्याख्या करने की प्रक्रिया ही मूल्यांकन कहलाती है। कहने का मतलब है कि छात्र के व्यवहार में विद्यालय के द्वारा जो परिवर्तन लाया जाता है उसी के विषय में प्रमाणों प्रमाणों के संकलन और उनकी व्याख्या, मतलब जो भी विद्यालय के द्वारा प्रमाण दिया जा रहा है कि आप यहाँ तक अपने व्यवहार परिवर्तन में सक्षम रहे, उसी का आकलन करना, उसी की व्याख्या करना, ये क्या कहलाता है, मूल्यांकन कहलाता है। तो क्विलिन और हना ने साफ शब्दों में कहा था कि छात्रों के व्यवहार में विद्यालय द्वारा लाए गए परिवर्तनों में परिवर्तनों के विषय में प्रमाणों के संकलन और उनकी व्याख्या करने की प्रक्रिया ही मूल्यांकन कहलाती है। इंग्लिश में evaluation is the process of gathering and interpreting evidence on the change in the behaviour of the student as they progress through school. तो एक और हम यहाँ पे डेफिनेशन देखते हैं आसान शब्दों में। मूल्यांकन में व्यक्ति या समाज या दोनों की दृष्टि से, पहले यहाँ पे ध्यान से सुनिए, मूल्यांकन में व्यक्ति या समाज या दोनों की दृष्टि से तो अच्छा है अथवा वांछनीय है उसका मान कर चला जाता है। मतलब आप आकलन करते हैं किसके, व्यक्ति, समाज और दोनों की दृष्टि से कि वो अच्छा है अथवा वांछनीय है, इसका मान किया जाता है। The evaluation assume a purpose और an idea of what is good और desirable from the stand point of individual और सोसाइटी और बोथ। ठीक है, एक और लास्ट हम डेफिनेशन देख लेते हैं, ठीक है, कि मूल्यांकन होता क्या है। मूल्यांकन का अर्थ किसी वस्तु या प्रक्रिया का मूल्य निश्चित करना है। इस प्रकार शैक्षिक मूल्यांकन से तात्पर्य है कि शिक्षण प्रक्रिया तथा सीखने की क्रियाओं में उत्पन्न अनुभवों की उपयोगिता के बारे में निर्णय लेना। ठीक है, ये बेहतरीन अकॉर्डिंग टू टी एल टॉर्गरसन ने दिया था। टॉर्गरसन के अनुसार मूल्यांकन का अर्थ किसी वस्तु या किसी वस्तु या प्रक्रिया के मूल्य निश्चित करना है। इस प्रकार शैक्षिक मूल्यांकन से तात्पर्य है कि शिक्षण प्रक्रिया तथा सीखने की क्रियाओं से उत्पन्न अनुभवों की उपयोगिता के बारे में निर्णय देना। तो ये बात हो गई तीन डेफिनेशंस के बारे में। अब आइए देखते हैं कि मूल्यांकन के मुख्य घटक कौन से हैं, मूल्यांकन होता क्या है। तो सबसे पहले आपने मापन किया, ठीक है, और मापन द्वारा प्राप्त परिणामों का विश्लेषण किया। तो मूल्यांकन के दो मुख्य फैक्टर कौन होंगे, मुख्य घटक कौन कौन से होंगे, मापन और मापन के द्वारा प्राप्त परिणामों का विश्लेषण, मतलब the measurement and the analysis of the information obtained from the measurement, ये इसके दो मुख्य घटक हो गए। अब आइए देखते हैं कि मूल्यांकन की शिक्षा में आवश्यकता क्यों है। क्यों है भाई? सीखने की प्रेरणा। जब आप evaluations करेंगे, बच्चों का टेस्ट लेंगे, एग्जामिन एग्जाम एग्जाम लेंगे, और जब उनको आप इवैल्यूएट करेंगे तो उनको सीखने की प्रेरणा मिलेगी। मतलब पहले कम मार्क्स आएंगे तो उन्हें और प्रेरणा मिलेगी, हमें और अच्छा से अच्छे पढ़ना है और अच्छे मार्क्स लेके आना है। पाठ्यक्रम में परिवर्तन, आप ज़रा सोचेंगे कि ये पाठ्यक्रम सही नहीं हो पा रहा है, बच्चों को शैक्षिक उद्देश्य प्राप्त नहीं आ रहा है, तो पाठ्यक्रम में परिवर्तन कर सकते हैं। शिक्षण में उन्नति, शिक्षण की उन्नति हो सकती है। निर्देशन एवं परामर्श में सहायक हो सकता है। मूल्यांकन करेंगे तो आप निर्देश करने में सहायता प्राप्त कर सकते हैं कि किस प्रकार के निर्देश बच्चों को देना है। परीक्षा प्रणाली में सुधार और विद्यालय में सुधार, और भी बहुत सारे आवश्यकताएं हैं। अब आइए देखते हैं कि उद्देश्य क्या है भाई, पाठ्यक्रम में रखने का उद्देश्य क्या है। सबसे पहले पूर्व कथन, मतलब जब आप मूल्यांकन करते हैं ना तो आप बच्चों के बारे में कुछ अंदाज़ा लगा ले सकते हैं कि ये बच्चे का फ्यूचर कहाँ तक जाएगा, ये बच्चे की सोच कैसी है। इसी को पूर्व कथन कहते हैं। पूर्व कथन का आशय है कि व्यक्ति की वर्तमान की क्षमताओं और योग्यताओं को देखकर उसके भविष्य के बारे में घोषणा करना। तो ये कब मुमकिन है? जब आप बच्चों को उनका मूल्यांकन करेंगे, ठीक है। तुलना कर तक तुलना कर सकते हैं। दूसरा उद्देश्य क्या है भाई? तुलना। प्रत्येक अध्यापक का यह जानना आवश्यक हो जाता है कि एक साथ एक साथ दूसरे छात्र की अपेक्षा एक छात्र एक साथ दूसरे छात्र की अपेक्षा किस प्रकार प्रगति कर रहा है। मतलब जब आप मूल्यांकन करेंगे ना, जब आप एग्जाम लेंगे तो समझ में आएगा कि कुछ बच्चे बहुत अच्छा जा रहे हैं और कुछ बच्चे बहुत अच्छा नहीं कर पा रहे हैं, तो उनको और ज़्यादा जोर देना है, उनकी पढ़ाई पे और ज़्यादा मेहनत करनी है। तो इसी के तुलना के लिए पहले पूर्वकथन और तुलना। और देखिए अन्वेषण एवं शोध कार्य, कोई भी शिक्षा से संबंधित अनुसंधान या शोध बिना मापन या मूल्यांकन की कि पूरा नहीं हो सकता। मापन एवं मूल्यांकन के द्वारा हमें आंकड़ों के प्रा आंकड़े प्राप्त होते हैं, उनके आधार पर हम किसी निष्कर्ष पर निकलते हैं, ठीक है। तो आप जब मूल्यांकन करेंगे तो क्या कर सकते हैं, शोध कर सकते हैं, जो भी आंकड़ा निकलेगा उसके एक निष्कर्ष बना सकते हैं, आप एक रिजल्ट बना सकते हैं। लास्ट बट not the least, संशोधन करने में मतलब क्या हुआ, मापन एवं मूल्यांकन के द्वारा ही शिक्षण अपने वीडियो में सं क्या होता है भाई, मापन एवं मूल्यांकन के द्वारा ही शिक्षण अपनी विधि में, यहाँ पे की विधि विधि में संशोधन करते हैं और उन्हें पता चल जाता है कि कौन सी विधि द्वारा ज़्यादा उपयोगी है तथा किस विधि द्वारा पढ़ाने से ज़्यादा छात्र लाभान्वित होंगे। मतलब आप जब संशोधन करेंगे, जो भी आपकी पढ़ाई की मेथड है ना, विधि है, उसमें संशोधित करेंगे, आप ये पता लगाएंगे कि कौन सी विधि बच्चों के पढ़ाने के लिए बेस्ट है, ठीक है। तो ख़त्म करेंगे इस वीडियो को बस लास्ट पॉइंट के साथ कि मूल्यांकन के सोपान का मतलब स्टेज क्या होता है। देखिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों स्टेज, अक्सर ये सवाल पूछा जाता है कि मूल्यांकन के सोपान मतलब स्टेज ऑफ Evaluations क्या है। तो तीन मुख्य स्टेज हैं। पहला क्या है भाई, शैक्षणिक उद्देश्यों के निर्धारण एवं परिभाषी परिभाषीकरण। दूसरा अधिगम अनुभव की योजना बनाना और व्यवहार परिवर्तन के आधार पर मूल्यांकन करना। तो सबसे पहला क्या है भाई, determination and the definition of educational objectives, मतलब आपके शैक्षणिक उद्देश्य क्या हैं, मतलब समझ रहे हैं आप किस पर्पज से बच्चों को पढ़ाना चाहते हैं, आपका शैक्षिक उद्देश्य क्या है, इसका निर्धारित करिए, इसको परिभाषित करिए, मतलब उसको पता लगाइए। दूसरा क्या है भाई, मतलब आप किसी चीज़ का मूल्यांकन करेंगे तो बच्चों का आप एग्जाम्स लेंगे तो उसके तीन स्टेज हैं भाई। क्या है, पहला क्या है कि आपका उद्देश्य क्या है, इस एग्जाम्स का उद्देश्य क्या है, आपके वो पढ़ाने का उद्देश्य क्या है। तो सबसे पहले आप उनका निर्धारण करेंगे, ठीक है, शैक्षिक उद्देश्यों का निर्धारण। दूसरा अधिगम अनुभव की योजना बनाएंगे, मतलब आप एक योजना बनाएंगे कि उस उस चीज़ को प्राप्त करने के लिए, उस चीज़ को सिखाने के लिए बच्चों को किस प्रकार पढ़ाना है, ठीक है। उसके बाद उनके व्यवहार में परिवर्तन के आधार पर मूल्यांकन करेंगे कि बच्चों ने कहाँ तक सीखा। तो एक Evaluation यानी मूल्यांकन के तीन तीन सोपान यानी कि तीन चरण या तीन स्टेज होते हैं। पहला कौन सा, शैक्षिक उद्देश्यों का निर्धारण करना, ओके। दूसरा अनुभव की योजना बनाना, अधिगम अनुभव की योजना बनाना, और तीसरा व्यवहार परिवर्तन के आधार पर मूल्यांकन करना कि बच्चे कहाँ तक अपने शैक्षिक उद्देश्यों को प्राप्त करने में सफल रहे हैं, ठीक है। तो ये हो गई दोस्तों मूल्यांकन सोपान के बारे में। अब बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट मूल्यांकन के प्रकार। एक क्वेश्चन तो डेफिनेटली आपको पूरे मूल्यांकन से पूछा जाता है, तो सवाल कैसे पूछा जाएगा, मूल्यांकन से आप क्या समझते हैं, उसके उद्देश्य, प्रकृति की विशेषता व्याख्या कीजिए और मूल्य किसी एक मूल्यांकन के प्रकारों के वर्णन करिए। तो मूल्यांकन के प्रकार देखिए, संरचनात्मक मूल्यांकन, इसको रचनात्मक मूल्यांकन भी कहते हैं, योगात्मक मूल्यांकन, निदानात्मक मूल्यांकन, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन। इंग्लिश में बात करें तो स्ट्रक्चरल या इसको फॉर्मेटिव Evaluation भी कहते हैं, ठीक है, स्ट्रक्चरल या फॉर्मेटिव Evaluation और समेटिव समेटिव Evaluations और diagnostic evaluations, continuous and comprehensive evaluations, ठीक है। तो ये चार प्रकार हैं, ठीक है, Evaluations के मूल्यांकन के, ठीक है। विस्तृत से जानेंगे लेकिन इस वीडियो में नहीं, अगले वीडियो में, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसके लिए एक अलग वीडियो बनेगी। चारों मूल्यांकन के प्रकार एक ही वीडियो में आपको कर, कवर कर दिया जाएगा, ठीक है। ये है सुमेटिव Evaluations, ठीक है दोस्तों। तो इन चारों प्रकार को अगले वीडियो में देखा जाएगा। इस वीडियो में आपने क्या जाना, इस वीडियो में आपने जाना कि इसके चरण क्या होते हैं, इसके स्टेज क्या होते हैं। तीन चरण कौन कौन से भाई, पहला शैक्षणिक उद्देश्यों को निर्धारित करना और अनुभव की योजना बनाना, और तीसरा मूल्यांकन करना। इसके स्टेज हो गए। इनके उद्देश्य क्या थे भाई, शिक्षा में उद्देश्य पहले पूर्व कथन, मतलब उनके वर्तमान की स्थिति से उनके भविष्य क्या की का भविष्य के बारे में घोषणा करना या भविष्य के बारे में अनुमान लगाना। तुलना करना मतलब दो विद्यार्थियों के मध्य तुलना करना कि इनकी अध्ययन कैसे चल रही है। अन्वेषण या शोध करना और संशोधन करना का मतलब अपनी शिक्षण विधियों में संशोधन करना, जो पढ़ाने के लायक हो, जिससे बच्चे अच्छा से पढ़ रहे हैं उसको जारी रखना, और जो अच्छे से नहीं समझ पा रहे हैं उसको परिवर्तन करना, ठीक है। और इनकी आवश्यकता भाई प्रेरणा, पाठ्यक्रम में परिवर्तन, शिक्षण में उन्नति, निर्देशन एवं परामर्श में सहायक, शिक्षण प्रणाली में सुधार और विद्यालय में सुधार, पाठ्यक्रम में सुधार, ठीक है। इनके मुख्य घटक कौन कौन से? पहला मापन, दूसरा मापन द्वारा प्राप्त परिणामों का विश्लेषण, the measurement analysis of the information obtained from the measurement. और साथ ही साथ हमने तीन बेहतरीन डेफिनेशन देखे Evaluations के, और साथ ही साथ अर्थ जाना कि मूल्यांकन का मतलब क्या होता है। मूल्यांकन दो शब्दों से बना होता है, मूल्य प्लस अंकन, अर्थात जो आ, मापन के बाद परिणाम मिलते हैं उसकी व्याख्या की जाती है, उसके बारे में आ, उसके और डी अंडर डीप जाके उसको समझा जाता है, ठीक है, उसकी एनालिसिस की जाती है। और मूल्यांकन शिक्षण प्रक्रिया का क्या है भाई, एक अभिन्न अंग है जिसके द्वारा जांच की जाती है कि एक निश्चित समय शिक्षा के उद्देश्यों की पूर्ति कहाँ तक प्रगति हुई, ठीक है, विद्यार्थियों के अनुभव तथा योग्यता में कितनी वृद्धि हुई और उनके व्यवहार में कितना परिवर्तन आया, ठीक है। अब बात कर लेंगे अगले वीडियो में किसके बारे में, इनके प्रकारों के बारे में, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए। कमेंट बताइए जानकारी कैसी लगी आपको। देखिए सिंपल सा मेरा पर्पज़ क्या है कि मैं आपको बता दूँ कि ये चीज़ें होती हैं, इसमें कहीं रटने वाली चीज़ नहीं, कोई मतलब ऐसे बहुत ज़्यादा दिमाग से रटने वाली चीज़ नहीं है, आपको बस जानकारी रखना है कि चीज़ें होती क्या है, ठीक है। एग्जाम्स में आएगा, आप स्वयं आपकी कलम चलेगी और आप बढ़िया से लिख कर आएंगे। और रही बात नोट्स की, तो वो आपके सीरीज में मौजूद है, एक बार वहाँ से ज़रूर पढ़ लीजिए अगर यहाँ से कुछ चीज़ें समझ में आ रही है तो, और ख़त्म कर दीजिए। मैं आप सबसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, Evaluation देखने के बाद आपका बस एक ही काम होना चाहिए, क्या? अपनी सीरीज और किताब उठा के Evaluation के बारे में देखना और ख़त्म कर देना इस चीज़ को, ठीक है। अगले वीडियो में हम देख लेंगे क्या Evaluation के प्रकार। बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए। प्लीज़ अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो फीडबैक देना ना भूलें कमेंट बॉक्स में। जय हिंद, जय भारत दोस्तों। इसकी पीडीएफ के लिए आप डिस्क्रिप्शन में जो टेलीग्राम का लिंक दिया गया है आप उसको ज्वाइन करिए, इस चीज़ का पीडीएफ आपको वहाँ पे मिल जाएगा। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।